जोहार दोस्तों, स्वागत है आपको अपने youtube channel KR Exam में। दोस्तों आपको बता दूं, झारखंड पुलिस बहाली की प्रक्रिया जो है वो आपका शुरू कर दिया गया है और 8 दिसंबर के बाद में इसका विज्ञापन भी जारी कर दिया जाएगा, ठीक है। जिसका जो ऑफिशियल डेटा है वो भी जारी कर दिया गया है। आपको मैं ऑफिशियल डेटा दिखाऊंगा, आप लोग खुद से इसको देख सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जो कि वीडियो नहीं देखने से पहले ही कमेंट करने लगते हैं कि फेक न्यूज़ है। तो आप सभी को मैं बता दूँ, आप लोग पूरा वीडियो को देखिएगा, आप लोग खुद से न्यूज़ को देख सकते हैं, कहां पर आपको पूरा अपडेट मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं पूरी अपडेट को। और इससे पहले यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साइड पे बेल आइकॉन की घंटी है उसको भी दबा लीजिए, ताकि दोस्तों आपके एग्जाम से संबंधित आपको हर पल की अपडेट जो है वो आपको मिलते रहे। तो चलिए दोस्तों देखते हैं पूरी अपडेट को। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं, मैंने इस समय आज के हिंदुस्तान के न्यूज़पेपर को ओपन कर रखा हूं और आप सभी को मालूम है कि हिंदुस्तान न्यूज़पेपर जो है वो पूरे इंडिया में बहुत ही फेमस है, बहुत ही प्रसिद्ध न्यूज़पेपर है, ठीक है। जिसमें आपका क्लियरली बता दिया गया है। यहाँ पर मैं पूरा आपका न्यूज़पेपर ले रखा हूँ ताकि आपको किसी भी तरह से कोई भी जो है शक की संभावना ना हो, इसीलिए मैं यहाँ पर पूरा न्यूज़पेपर को आपको दिखा रहा हूँ। देखिए सबसे पहले मैं इसको हल्का सा जूम कर लेता हूँ ताकि आपको देखने में सुविधा हो। देखिए यहाँ पर सबसे पहले आप लोग देख पा रहे हैं, यहाँ पर क्लियर बता दिया गया है कि ये जो न्यूज़पेपर है ये रांची का है, ठीक है। 3 दिसंबर 2023 रविवार आज का दिन का, ठीक है। पेज नंबर 14 में आप लोग इसको देख सकते हैं, खुद से आप लोग को यदि देखना है तो आज का रांची का पेपर में पेज नंबर 14 में आप लोग देख सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर आपका क्लियर बता दिया गया है कि झारखंड में पुलिस बहाली की प्रक्रिया शुरू। तो चलिए मैं इसको हल्का सा जो है क्लियर कर लेता हूँ ताकि आपको देखने में सुविधा हो, ठीक है। तो दोस्तों अब आप लोग इसको क्लियर देख पा रहे होंगे। देखिए यहाँ सबसे पहले आपको बता दिया गया है कि झारखंड में पुलिस बहाली की प्रक्रिया शुरू। आगे बताया गया कि झारखंड पुलिस में बहाली की प्रक्रिया जो है वो आपका शुरू हो रही है और इसके लिए जो है ट्रांसपेरेंट रिक्रूटमेंट प्रोसेस मतलब टीआरपी के लिए एजेंसी को लाया जा रहा है। जी हाँ दोस्तों, इस बार आपका टीआरपी के लिए जो आपका एजेंसी है वो आपका लाया जा रहा है। अब देखिए आगे यहाँ पर बताया जा रहा है कि इस एजेंसी को लाने के लिए टेंडर भी जारी कर दिया गया है। इसके लिए आपका टेंडर भी जारी हो चुका है और एजेंसी को जो है टेंडर फॉर्म जो है वो 8 दिसंबर तक भरना है। अब आप लोग यहाँ पर थोड़ा कंफ्यूज होंगे, मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ, ठीक है। देखिए झारखंड पुलिस का जो आपका प्रोसेस है वो सबसे पहले आपका फिजिकल वगैरह जो कुछ भी है, ठीक है, इसमें आपका फिजिकल ज़्यादा आपका जो है निर्भर करता है, तो फिजिकल है, उसके बाद लिखित परीक्षा वगैरह होगा, ठीक है। तो ये सारा जिम्मा जो है वो कौन संभालेगा, मतलब कौन आपका एग्जाम को कंडक्ट कराएगा, तो उसी को यहाँ पर बोला जा रहा है कि उसका जो चयन करना है वो 8 दिसंबर तक लास्ट उसका फॉर्म जो है वो भरने का लास्ट समय दिया गया है उनको, जो आपका एग्जाम को कंडक्ट कराएगा, ठीक है। वही आपका यहाँ पर बताया गया है। उसी दिन जो है उसकी घोषणा भी कर दी जाएगी कि बहाली की प्रक्रिया से लेकर, मतलब आपका पूरी जो बहाली का प्रक्रिया है उसको लेकर उसके बाद एडमिट कार्ड जारी होने तक और उसके बाद डेटाबेस, देखिए यहाँ पर बताया गया कि डेटाबेस तैयार जो है वो कौन करेगा, ठीक है। और सूत्रों के अनुसार करीब जो है तेरह हजार जवानों की बहाली जो है वो झारखंड में होने वाली है, ठीक है। टोटल तेरह हजार पदों पर आपका बहाली होगी, जो कि टेंथ पास के लिए आपका आता है। जितने भी झारखंड पुलिस अभी तक आए हैं वो आपका टेंथ पास के लिए ही आएगा, ठीक है। और इससे पहले झारखंड पुलिस लेवल का जो आपका एग्जाम हुआ था वो आपका जो आपका झारखंड उत्पाद सिपाही का एग्जाम हुआ था पहले दो हज़ार अठारह में, ठीक है। तो आपका झारखंड पुलिस लेवल में ही था, मतलब उत्पाद सिपाही में था। तो उस समय जो आपका एग्जाम लिया गया था वो भी आपका उसी लेवल का एग्जाम था, ठीक है। तो दोस्तों वो भी आपका टेंथ पास के लिए ही था और ये भी आपका टेंथ पास के लिए ही है, ठीक है। तो देखिए उस समय जो एग्जाम का आपका जो पैटर्न था वही पैटर्न इसमें भी शायद रह सकता है। तो दोस्तों आप लोग उसको देख सकते हैं कि किस प्रकार से उसमें प्रश्न पूछा गया था, आप लोग उसको देख सकते हैं जो दो हज़ार अठारह में प्रश्न पूछे गए थे उसको आप लोग पूरा क्लियरली देख रहे हैं। जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे paper one, paper two and paper three में उस समय एग्जाम हुआ था। तो यदि आप लोग को Orginal Paper कॉपी यदि चाहिए तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मेरा व्हाट्सएप का लिंक मिल जाएगा, आप लोग वहां से जाके इसको ले सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये था आपका पूरा जानकारी, मतलब तेरह हजार जवानों की भर्ती जो है वो जल्द ही झारखंड में होने वाली है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं कि आपको सभी जानकारी मिल गई होगी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और आप लोग फिजिकल की तैयारी में लग जाइए अभी से ही, ठीक है, ताकि आगे चलकर कोई भी दिक्कत आपको ना हो।